फिलहाल जहां से हम गुजर रहे हैं यह कुंबल गड़ वन्यजीव अभ्यारण का ही एक भाग है इसलिए आपको यहां रास्ते में अनेक वन्यजीव दिखाई दे सकते हैं ऐसा काम आपको हर जगे देखने को नहीं मिलता है बहुत कम जगे हैं बहुत कम मंदिर हैं जहां आप देख सकते हैं ऐसी अदबुत कला तो यह है सामने वाला भाग रणकपुर जैन मंदिर का इस मंदिर की विशेषता ही है यह जो कलाकारी है तो इसकी सुंदरता का वर्णन क कार्य पूरा नहीं वाधात जैहिंद वंदे मातरम आप सूच रहे होंगे आज मैंने आपका वेलकम ऐसे क्यों किया तो इसकी वज़ा है कि आज का जो दिन है ये है बेहद खास क्योंकि आज जो दिन है वो है हमारी आजादी की 75 वी सालगिरय यानी की वर्षगांट और मेरे पीछे आप देख सकते हैं लगे हुए हमारे राष्ट्रिय ध्वज तिरंगे को जिसको देखकर हमारे दिल में अभिमान आता है एक सम्मान आता है और आज के इस खास दिन मैं आपको घुमाने वाला हूँ एक बेहद खास जगह जो है पूरी दुनिया में मशूर अपने ज पहास मंदिर है जैन मंदिर है श्वेतांबर जैन मंदिर वो दिखाओं उससे पहले मुलाकात करवाना चाहूंगा मेरे सहयात्रियों से जैहिंद से आप पहले भी मिल चुके हैं उबेशवर वाले ब्लॉग में मेरा नाम साक्षी है और आज हम जैन मंदिर घूमने आए हमें दो घंटे लगे हैं पूरे क्योंकि रास्ता एकदम वैसा ही था एक पतली सी सडक थी और बहुत ही बतलब पहाड़ी रास्ता जैसा हो जब हम आये थे यहां बहुत सारे मुत्रों के शाथ और बड़ा एंजोय किया था और आज मामा जी अपनी गल्ती का सुधार करने के लिए यहां पर आये हैं मामा जी बताइए जरा क्या थी वो गल्ती गण्पत्नी को नहीं लाया था आज इसके साथ आये हैं बहुत तो आप सभी को क्या संदेश देना चाहेंगे सभी पुर्शुंकों की भूनने जाएं मामी जी अब तो शिकायत दूर हो गई होगी आप भी वह गई शिकायत दूर पहले मैं तो नहीं आई हूई थी पहली बहुत अच्छा लगा पुहारे पढ़ रही है तो गोरी आनंद ह तो मेरे सही आत्रियों से भी मुलाकात हो चुकी है इस से पहले हम जाकर शुरू करें हमारा रणकपुर मंदिर का दर्शन अभियान पहले मैं आपको बताना चाहूंगा आखिर हम लोग यहाँ पर पहुँचे कैसे जी हां रास्ता जो है बहुत ही प्यारा था हरा बरा पहा खुमते घुमाते हैं हम लोग यहाँ कैसे पहुचे वो भी देखिए वैसे इतनी हर्याली को देखकर आँखों को सुगुन तो मिल ही रहा है साथ ही ठंडी ठंडी हवा भी हमारे आनंद में व्रद्दी कर रही है आकाश में छाये हैं बादल जो कभी भी कर सकते हैं बारिश की बौचार वैसे यह गीली सड़क गवाई दे रही है कि यहाँ यह देखिए यहाँ लोग बीच में रुक कर मन मोहत प्राकर्तिक सुंदरता का अवलोकन कर रहे हैं वैसे नेच्रल ब्यूटी को देखने के लिए थोड़ा टाइम देना ही चाहिए फिलहाल जहां से हम गुजर रहे हैं यह कुंबल गड़ वन्यजीव अभ्यारण का ही एक भाग है इसलिए आपको यहाँ रास्ते में अनेक वन्यजीव दिखाई दे सकते हैं और यहाँ देखिए हन्वान जी के खुले मंदिर में विराजमान है उनकी वानर सेना यानि की ये लंगूर वैसे वानर सेना के कुछ सदस से यहाँ भी बैठे देगे जा सकते हैं और ये जो पैदल यात्री आप देख रहे हैं ये सब जा रहे हैं राम देवरा की ओर राजस्थान के लोग देवता बाबा राम देव जी के मेले में उनके दर्शन करने के लिए लीजे हरियाली से भरे रास्ते से घुजर कर हम फाइनली पहुंची गए हैं हमारे डेस्टिनेशन रनकपुर में इससे पहले हम लोग अंदर जाएं प्रवेश करें रनकपुर जैन मंदिर के इस क्षेत्र के अंदर आपको दिखाता हूँ इसके प्रवेश द्वार के बाहर से बैती वी इस छोटी सी नती को देखिए जल की दारा बैते वे जा रही है और ये है रनकपुर्ग का प्रवेश द्वार चलिए करते अंदर प्रवेश द्वार के दोनों तरफ है हाथी और द्वारपाल भी बने हुए हैं ये देखिए यहाँ पे है हाथी और इस तरफ एक द्वारपाल है और राइट एंड साइड में भी एक हाथी और द्वारपाल ह और यहां द्वार के मध्य में उपर आप देख सकते हैं आदिनाजी की प्रतिमा को और सेविकाएं हैं उनके दौनों तरफ चलिए करते हैं अंदर प्रवेश गारी भी पार्क हो चुकी है अब हम जाते हैं आगे मंदिर में दर्शन करने के लिए तो उस प्रवेश द्वार से अंदर आते ही यहां लेफ्ट एंड साइड में यह पार्किंग है भूजन भवन भी है इस तरफ ही अब सबसे पहले हम देखते हैं यहां पर इस्थित पार्शवनाजी का जो जैन मंदिर है वो क्योंकि सबसे पहले हमारे मार्ग में यही आता है जैसे हम यहां आये हैं इस तरफ हमें दिखाई देता है पार्शवनाजी का यह मंदिर यह देखिए थोड़ी सी सीडियां चड़नी होगी और आ गए हम यहां पर इस कलात्मक प्रवेश द्वार तक यह देखिए आप साक्षी और मामी जी बैठे हैं । कि यह दोड़ा आदमी है मतलब अलग हम लोग बुड़ा थ ibaFilry अ कर एज हो जाती है दिए थिरे धीरे चड़ रही है यह देखिए इस प्रवेश दौर पर यहां गणेश जी है और यहां पे जो जैनम धनुक के तिर्थंकर है यह देखिए यहां पर आदिनाथ जी और बहुत सारी प्रतिमाएं है यह इनके बारे में मुझे जानगारी नहीं है कौन-कौन सी प्रतिमाएं है लेकिन आप देख सकते हैं कितनी बहतरीन कला है इहीं से दिखाई देता है मुख्य मंधिर रणकपूर का यह देखिए वहाँ अदिनाथ जी अंदर आप देख सकते हैं दीवारे नहीं है उपर ही एक खड़ा है यह वाला हिस्सा और बहुत ही बढ़िया स्थम्भ है ये छत जो है इसके उपर वैसे कोई नकाशी नहीं है बहुत ही प्लेन काम है ये देखे शायद प्लास्टर बाद में इसके उपर किया गया है थोड़ा जिरनोद्दार किया गया है तो ये है पारशवनाजी का मंदिर जहां सामने गर्ब ग्रे के अंद जी की पहले तीर्थंकर आदिनाज जी आनी की रिशब देव जी की प्रतिमा और मंदिर के अंदर लाइट नहीं जलाई जाती है दीपक का जो प्रकाश होता है उसी के अंदर सब कार्य संपन होते हैं ये देखे आब आंतरिक भाग पारशवनाजी के मंदिर का आप देख च ये देखें प्रतिमाय니 उनका अंकन किया गया है ये देखिया एक आप ऐसा काम यह छree情 देखने को हर ट्रूस देखने को नहीं मिलता है बहुत कम मंदिरlerde third a damn बुतकला ये देखिए ये देखिए ये देखिए ये देखिए आप बारिश की वजए से और दूल मेटी की विजए से जो बाहरी सत्य है वो काली हो गई है थोड़ी सी यहां भी है ये देखिए पार्शवनाद जी की प्रतिमा शेर की आक्रती भी आप देख सकते हैं ये देखिए इस नाली से जल बाहर आता है मंदिर की जब सफाई की जाती है धोया जाता है जल से तो इसी नाली से जल बाहर आता है यहां देख सकते हैं आप ये दो ये देखिए यहां भी है प्रतिमा जैन तेर्थंकर की ये है मंदिर का पिछला भाग चल ये परिक्रमा पूर्ण करते हैं और पहुंचने ही वाले हैं हम बिलकुल सामने लीजिये हुई हमारी परिक्रमा पूर्ण जैहू पारशवनाज जी की देखिए बादल छाय में है मौसम बड़ा ही सुहाना है और देख सकते हैं आप कितनी हर्याली है यहां पारशवनाज जी के दर्शन करने के बाद में अब हम चलते हैं मुख्य मंदिर की तरफ जहां पर है रिशब देव जी रुकने की विवस्ता है वहां पर और यहां पर रिल्स बनाई जा रही है देख सकते हैं आप तो यह है मुख्य मंदिर का परिसर तो मुख्य मंदिर के पास में यहां पर है टिकेट काउंटर अगर आप मोबाइल फोन से या कैमरा से शूट करना चाहते हैं तो आपको पे करने पड़ेंगे 100 रुपीज वो चार्जिस हैं यहां के उसके बाद में आप अंदर शूट कर सकते हैं इस गेट से अंदर आने प पर हमें यहां दिखाई देता है पार्शवनाजी का वो मंदिर जहां पर हम थोड़ी दर पहले थे और जैसे हम यहां घूमते हैं तो नजर आता है यह मुख्य मंदिर रणकपुर का यह देखिए आप अंदर तो यह है सामने वाला भाग रणकपुर जैन मंदिर का आदिनाजी के मंदिर का और मामा जी मामी जी उपर पहुंच चुके हैं वहाँ पर और सीडियां चड़के मुझे भी वहीं जाना होगा और थोड़ी सीडियां हमें चड़नी होगी तो जैसे हम यहाँ परवेश करते हैं सबसे पहले हमें दिखाई देती यहां चठ के उपर यह विशेश प्रतिमा ऐसी ही एक प्रतिमा मैंने देखी थी चित्ताबगड के किले के अंदर जो संत्रविदास जी की समाधी थी चतरी थी वहाँ पर देख सकते हैं आप इसके अंदर पाँच छरीर दिखाई दे रहे हैं जो जुड़ेव हैं और एक जो मुख है वो दिखाई दे रहा है तो वैसी ही है प Richtung है यहाँ पर है और यहां आप देख सकते हैं यह जो मंदिर के स्थम्भ हैं इनके उपर जो अद्बुत कलाकारी है इस मंदिर की विशेष्टा ही है यह जो कलाकारी है यह जो नकाशी है यह देगे प्रवेश द्वार जो है इसके उपर कैसा काम किया गया है और अब हम करते हैं मंदिर में प्रवेश ये देखे एक खास बात और है कि मंदिर में प्रवेश करते हैं तो सर ढखके ही किया जाता है और मामी जी ने सर ढखा हुआ ही है तो महिलाओं के लिए ये खास ध्यान देने वाली बात है कि आप जब यहाँ प्रवेश करते हैं तो सर को ढखके ही आप अंदर प्रवेश करेंगे या तो आप अपना दुपटा ले के आई है अदर्वाइस आपको यहाँ पे भी मिल जाए कैसे इन स्थम्बों के उपर टिका हुआ है यह मंदिर अद्बुत मंदिर यह देखिए आप छट देख रहे हैं आप आर यह है इसके अलंकरत स्थम्भ शिल्पकला का अद्बुत नमूना है यह देखिए इसकी सुंदर्दा का वर्णन करना शब्दों में मतलब मेरे लिए भी संभव नहीं है बस मैं एक जलक दिखला सकता हूँ आपको इसकी असली आनन तो आपको यहाँ आकर देखने में ही प्राप्थ होगा वहाँ सामने है आदिनाजी की भवे प्रतिमा और वहाँ अंदर जाके शूट करना अलाउट नहीं है तो दूर से ही दर्शन जितने हो सकते हैं आप कीजिए वैसे तो सामने तोर पर मैं जिस जगह जाता हूँ वहाँ की जानकरी मैं खुद आपको देता हूँ लेकिन यहाँ पर मुझे मिल गया है एक छोटा सा ननना सा दोस्त तो मैंने सोचा क्यों ना आज जो जानकरी दी जाए इसके थ्रूई दी जाए ठीक है सबसे पहले आपकी मुलाकात करवाता हूँ मेरे इस ननने दोस्ते तो यह है मेरा ननना दोस्त जिससे मेरी हुए मुलाकात यहाँ रनकपुर जैन मंदिर के अंदर तो बेटा सबसे पहले आप अपना नाम बताईए लक्ष राज लक्ष राज तो सबसे पहले ये बताईए ये जो मंदिर है रणकपुर का ये है कितने साल पुराना है और इसका निर्मान किस ने करवाया था धर्णासा सेटने जो की कुंबलगड और छितोडगड के राजा महाराना कुंबा के मंत्री थे इन्होंने मंदिर का नक्षा बनाया था पूरा और आप जो मंदिर में सारे खंबे देख रहे हो पूरे 1446 खंबे 1444 चारों तरफ कोई ना कोई बगवान के आपको दर्शन होगे कोई पिलर बीच में आएगा सब खंबों के अलग-अलग डिजाइन किये तो यहां जो आप देख रहे हैं पांच नंबर ये जो है लिखा हुआ इसके नीचे जो प्रतिमा है ये प्रतिमा है यहां के जो मुख्य आर्किटेक्ट थे देपा जिनका नाम था उनकी तो जो धरणशा जी थे उनोंने एक स्वपन देखा था स्वपन के अंदर उनको नली नी गुम्न जो करके एक विमान होता है वो विमान उने दिखाई दिया था और उसी की आकरती के अंदर उन्होंने परिकल्पना की थी इस भव्य मंदिर की उन्होंने सोचा था कि मैं इस विमान की आकरती के अंदर ही इस मंदिर का निर्मान करवाऊंगा और इसके लिए उन्होंने बहुत सारे आर्किटेक्स थे उनको बुलवाया था लेकिन किसी भी आर्किटेक्ट की जो कहते है न परिकल्पना से वो संतुष्ट नहीं हुए थे बाद में एक साधारण मिस्त्री जिनका नाम था देपा उनकी ये जो बनाई हुई जो मंदिर की परिकल्पना थी उससे वो संतुष्ट हो गए थे और उन्होंने सौंप दिया था देपा को इस मंदिर के निर्मान का कारेभार तो यहां जो आप देख रहे हैं छट के ऊपर यह जो अलंकरन किया गया है यह कहलाता है कल्प वरक्ष और इसके अंदर 108 ओम जो है वो बने हु सब्सक्राइब को बनाने के लिए अगर कोई मंदिर बनाता है अपना पहले बोड़ लगाता है और नाम भी लगाता है कि इता बड़ा मंदिर मैंने बनाया उसमें मेरा कुछ नाम होना अचीए पर ऐसा उन्हों को नहीं हुआ कि मैं नाम और बोड लगा हूँ चोटी सब्स यह देखिए बर्खा बहार आचुकी है और जो मौसम है वो और भी सुहावना हो चुका है और मैं उसी इस्थान पे खड़ा हूँ जहां पर है धरण शाजी की प्रतिमा और आप देख तकते हैं यहां यह जो पिलर है इनके बीच में यह जो इस्थान है यहां से दर्शन हो यह रायन व्रक्ष और इस रायन व्रक्ष के नीचे ही जो आधिनाजी थे उनको गुजरात के अंदर जो पालिताना नामदिस्थान है वहां पर कैवल्य ज्यान की प्राप्ति हुई थी तो यह जो व्रक्ष है यह जैन धर्म के जो मानने वाले हूं सब के लिए तो बहुत है ही और आप भी अगर यहां पर आते हैं तो व्रक्ष के दर्शन करना न भूलें तो यह देख सकते हैं आप यहां पर यह जो प्रक्ति माता ने जो गनेश जी की प्रतिमा बना दी है अपने अंदर यह बहुत ही बढ़िया है इस रायन व्रक्ष के पास में ही आप यहां चतरी के नीचे देख सकते हैं आदिनाजी बगवान की यह जो चरण पादुकाएं हैं यह वो है फिलाल बारिश हो रही है तो वहां हम नहीं जा सकते हैं आप देख सकते हैं इतनी देर में पानी आ चुका है यहां पर वो है राय आप इस तरीके से हैं वहाँ पर जब पाली थाना में जाना होगा तब हम दर्शन करेंगे फिलाल आप इसे देखिए यहाँ पर अब चलते हैं आगे आगे हैं हम एक हाथी की प्रतिमा तक यह लेगे हैं ये जो आप देख रहे हैं ये हाथी जो है मार्बल का बना हुआ इसके उपर विराजमान है आदिनाज़ जी की माता अच स29 terug आधीनाज जी की माता जी और उंके पूतर इस हाथी पर विराजमान तो सबसे पहले हमने से घ्रशन किये थे, वहां से हम जब सामने आते हैं इस इस्थान पर तो हमें दर्शन होते हैं आदिनाथ जी की प्रतिमा के वो जो आदिनाथ जी की मुख की प्रतिमा है उस प्रतिमा के शीच पर है एक मुकोट गर्भ ग्रे के अंदर तीन प्रतिमाएं और हैं तीन दिशाओं के अंदर वो भी आदिनाथ जी की ही प्रतिमाएं हैं यानि कि मंदिर के चारो भाग से आपको दर्शन होते हैं आदिनाथ जी के ऊपर जातर वहां शूप करना अलाउड नहीं है और मंदिर के अंदर लाइट क व्यवस्ता है नहीं व्यवस्ता इसलिए नहीं है क्योंकि लाइट का प्रयोग नहीं किया जाता है तो दीपक के प्रकाश के अंदर दूर से मैं आपको clarity के साथ में दर्शन नहीं करा सकता हूँ इस साइड से जो है हमें आदिनाजी की जो दूसरी प्रतिमा है वो देखने को मिलेगी लेकिन यहाँ पर उन्होंने जो मुकुट है वो धारण नहीं कर रखा है और खास बाद यह है कि यहाँ पर आदिनाजी की जो प्रतिमा आपको दिखाई देगी उस प्रतिमा की आँखों के अंदर आपको चमक दिखाई देगी और उस चमक का कारण है कि जो मोती हुआ करते थे सक्षे मोती उनको पीस के बारिक पीस के शूरा बनाके आँखों के अंदर वहाँ पे लगाया गया है तो उसी वज़े से यह जो प्रतिमाएं हैं जो चारो प् चार प्रतिमाएं स्थापित हैं सथ के ऊपर की कलाकारी आप देख सकते हैं और यहां यह जो रस्ती बंदी हुई है मतलब हमें प्रवेश करना है हमें वहां आगे से ही करना है बाकी रस्ती लगाई गई है चारो तरफ और इस सीमा से आगे हम कोई भी रिकॉर्डिंग या प्रवेश करने के अन्य रास्कों में से एक है जो तीन रास्ते हैं लेगिन इसे बंद किया गया है और यह आप जो घिड़की वाला देख रहे हैं अग्या इसका बड़ा मंदीर बनाया अपना कई नाम और बोर्ड नी लगाया चोटा से श्टेश लोगा इस आगी आपको आपको बता दिया अब उनों के राजा माराना खुंबा बंद आ गया जाता तो यह रात को गिर जाता था इसका निर्मान कार्यय पूरा नहीं हुआ था तो इसके अंदर जो ज़रो का है यह बनाके रख ठोड़ा गया था और कारण है वो आपको मेरा दोस्त बताई चुका ह तो यह देखिए अब इस स्थम्ब को पास से काफी चोड़ा है यह है जिसका निर्मान स्पेशली महाराना कुंबा करवा रहे थे अपने नाम के लिए और देख सकते हैं आप यह आज भी अधूरा है पहले हमें दिखाई नहीं दे रहा था तेकिन आप देख सकते हैं पहले इ मंदिर इसे ऐसे ही छोड़ दिया गया महाराना कुंबा को अपनी गल्ती समझ में आ गई थी यह देखिए इस तरफ भी आप देख सकते हैं यह जो हिस्सा है इसकी च्छत कैसी है वैसे तो इस मंदिर के अंदर आप जहां देखेंगे आपको मुर्तिया ही मुर्तिया दिखाई देती है लेकिन जो बगवान की प्रतिमाइब हैं वो हैं 3.500 तो इन 3.500 प्रतिमाओं को मुगल आकरांताओं से कैसे बजाया जाता था वो मैं आपको बताता हूं यह जो मंदिर हम देख रहे हैं इसके नीचे बहुत सारे स्टैखाने अंडरग्राउंड जिने कहा जाता है उनका निर्मान किया गया था और यह देखे आप कितनी आगे की सोच थी जब मुगल बात्वां के यूद होते थे तो इसके नीचे ठिपाते थे यादि यूद के असमें में नंदा भुट्या खंडिक मां भगवान की साड़े तीन तो मुठ्या है यूद के समय में उच्छे नाते थे और अब तो यूद के अधि इसके बंग कर दिया सारा नियों ज तो दो बार मंदिर बना दिये पारशनाद बगवान का और नेमीनाद बगवान का यह देखिया आप कैसे हो रही है यहाँ बरखा बहार यह हमेशा देखने को नहीं मिलता है तो यह दृश्षिपी आप देखिये पिप परसा पांई यह ओर इसमे बना दिया मौसम को और सुहाना जहां आप दृष्टी डालेंगे आपको ये स्थम्ब दिखाई देंगे और इन 1444 स्थम्बों की सबसे खास बात ये है कि कोई भी स्थम्ब दूसरे स्थम्ब से मेल नहीं खाता है कुछ न कुछ डिफरेंस जरूर होगा, सिमिलारिटी नहीं होगी लेकिन इस मंदिर की खास बात है इसकी सिमिट्री जी हां वास्तू शास्त्र के नियमों को ध्यान में रखते हुए इस मंदिर का निर्मान किया गया था और इन इस्थम्बों को ऐसे बनाया गया था कि चार दिशाओं में जो चार प्रवेश द्वार से जब आप अंदर आते हैं किसी भी तरफ से आप आईए आपको प्रभू के दर्शन करने में आदिनाथ जी के दर्शन करने में कोई समस्या नहीं होगी लेकिन क्या धर्शाजी देख पाए थे दर्शन करने के बद में आई वह उदर वाले चौता बाव उनोग की मित्च्च वह गई तो वह नहीं देख पाए थे मैंने मेरे नन्य दोस्ते इसलिए पूछा वैसे तो इसको बहुत नौलेज है लेकिन मुझे पता था कि जो धर्णाशाजी है इस मंदिर का निर्मानकारे नहीं देख पाए थे क्योंकि इसके निर्मानकारे में 60 वर्शों का समय लग गया था जितना हिस्सा वो देख पाए थे उसमें से पूरा सा हिस्सा जो है वो बाद में बना थे बिलकुल पानी है धीरे धीरे जाना होगा और पूरे संग्मर्मर के ही यह है पिलर सब कुछ है सखे संग्मर्मर से बना हुआ यह मंदिर का तीसरा गेश है और उपर जो आप लिएक पांच शरीर जबाला देख रहे हो कीचक कहते हैं क्यों इसे यहां लगाया गया है अभी आपको बताता हूँ तो मंदिर के अंदर प्रवेश करते समय मैंने आपको मुख्यद्वार की छत पर भी दिखाया था ऐसे पांच शरीर और एक सिर से जुड़ी विये प्रतिमा इसे कीचक की प्रतिमा कहा जाता है महावारत में जो कीचक था और इसे यहां लगाने का कारण यह है कि हमारे अंदर जो पांच विकार होते हैं काम, क्रोध, लोब, मद, मुख इन पांच विकारों को मंदिर में प्रवेश करते ही, यहां पर प्रतिमा कहते हैं कि वो खीच लेती है और जो पॉजिटिव एनरजी होती है, वो हमारे शरीर के अंदर प्रवाहित करती है तो नेगेटिव उर्जा है, वो हमारे शरीर से निकल जाती है और इसके बाद में जब हम प्रभू के दर्शन करते हैं सभी विकारों से मुक्त होकर तो आनंदफल की प्राप्ती होती है तो यहे जो कीचक की प्रकिमाएं है यहे दो द्वारों के उपर लगी हुई है एक जो मुख्य प्रवेश्द्वार है और एक जो तीसरा प्रवेश्द्वार है और यहाँ पर जो आप देख रहे हैं चत्पर बनावा यह मंडप यह इस मंदर का सबसे सुंदर बार मंदप है, आप देख सकते हैं, जो नकाशी है, यह है, सबसे बहतरीन है, इस मंदिर की, यह देख सकते हैं, कितना बारी काम है, और इस तीसरे द्वार के यहां पर भी है एक हाती जैसा कि वो मरू देवी माता को आपने देखा था वहां पर सेम वैसे ही यहां पर है मरू देवी की एक प्रतिमा जो लाइट होती है उससे जो कीडे मकोडे होते हैं छोटे जो जीव होते हैं यह आकरशित होते हैं और यह इसके पास में आते हैं तो लाइट के पास में कुछ समय बिताने के बाद में यह नीचे गिर भी जाते हैं और हम जब चलते हैं तो हमारे पैरों के नीचे दब कर इनकी मृत्यू हो सकती ह परकार की जीव हिंसा जो जैन्व धर के अंदर जो है उसे मना किया गया है ऐसा नहीं होना चाहिए तो उसी बात का ध्यान में रखते हुए यहां पर कोई भी जो आइटिवीशल लाइट का जो यूज है वो नहीं किया जाता है परिवार वाले यह बज़ा को बजलते हैं पापन पंच में के दिप जैसे थीन पीड़ी हमारे साथ में चल लिए पहले दर्नासा सेट की सेकंड भीपा मिस्त्रि आपको बता है मंजीर के आर्टिक और थर्ड हमारे पुजा ही लोगती बीना पगार के बगवान की आपर करते हैं और दर्नासा सेट के सब्ले में पूरी ग्यारा बड़ी मंजी लाई थी लेकिन उन्हों के मित्यू का नजबिक होने लगी तो उन्हों से पांच बन पाई कैसे पांच अपना अंडर्रांड आपको बताया दूस्तरा यह हम खेड़े जिगर दूस्तरा वहाती जा र जैसा कि मेरे नने दोस्त ने बताया कि धर्नाशा जी की जो है वो मृत्यू का समय उनको ऐसे नजदीक आता हुआ दिक रहा था क्योंकि आयू बहुत जादा हो गई थी तो परिकल्पना जो थी उनकी वो थी ग्यारा मंजिल के इस मंदिर के निर्मान की तो किस तरीके से बा तो जैसा कि अभी लक्षराज ने बताया कि अभी एक जो खास स्थम्भ है वो यहां पर टेड़ा है वैसे तो वास्तू के निमों के इसाब से सारी चीजे बनाई गई गई है लेकिन कहते हैं ना कि थोड़ी सी कसर आपको छोड़नी चाहिए कुछ कमी रखनी चाहिए ताकि आपके भावन को यहां आपकी जो भी चीज है आपका जो कहते हैं ना कि खास पजेशन है उसको नजर ना लगे तो नजर ना लगे इस भाव्य मंदिर को इसलिए वो एक खास स्थम्भ थोड़ा सा टेड़ा बनाए गया चलिए पास चल कर देखते हैं तो यह जो पंदरा न घृज़ भी कोई तो Nelson अम्हा यह जो घृज़े तो इक है शberoak के यह जोगी तो नो को ब अन्यों सा को न नौकानम्तर बोला जिससे दोविज औures न लोगेник प्र ही तो आपके पैस घृज हा खास आंगा यहां आप देख सकते हैं यहां पर बताया जाता है कि वैसे पूँच है बाकी इसको इस तरीके से बनाया गया है कि आप इस साप की पूँच यहां कहते हैं कि अंतिम सिरा आप नहीं ढूंड सकते हैं यह इतनी बारीगी से बनाई हुई यह जो है कलाकरती और यह कहलाती है श्री सहस्तरफणा पार्शवनात क्योंकि यहां पर भगवान पार्शवनात जी की प्रतिमा है और इनके सिर के ऊपर है सहस्तरफण वाला नाद यह देखिया आदेश्वर भगवान की प्रतिमा है यहां अंदर और अभी प्रकाश की व्योस्ता नहीं है इसलिए आप वैसे नहीं देख सकते हैं द्वार बंध है लोग इना गुजुराती बासा में कावद भी कहते अबुनी कोतनी रानकपुर नी बांदनी अबुनी कोतनी रानकपुर नी बांदनी तारंगानी उचकोन शैत्रुन जी डी महीं मा कटको बटको काजे पर रानकपुर जाजी इसका मतलब क्या हुआ ये भी बता दो अभी को मैं ना कुछ जानकर और ले रहा हूँ आपको जबी पता चलेगा तो आपको जरूँ जानकर लक्षे को फिर भी गुजराती में क्या बोला जाता है वो याद है लेकिन इसका मतलब अभी इसे नहीं पता लेकिन ये सीख रहा है बहुत अच्छी बात है कोई बात नहीं और ये देख सकते हैं आप चौथा द्वार ये है खुलता है पहले द्वार के अलावा जिनों के अभी इस्ट्री आपको कूरी बता दी पहले कल्प्रवक शेट स्वाटों वाला और सेकेंड ता वह दूरा इसकंग घरता एकम और कांसरीर वाला कीचक अब चौथा भाग ध और इस द्वार के ऊपर की तरफ भी है कुछ खास चलिए वहां चल कर देखते हैं आ गया है हम चौथे भाग के द्वार के ऊपर तो यहां पर इस चौथे भाग को कूर्ण करवाने वाले जो सेठ रतना शाह थे धरना शाह के भाई उनकी ये प्रतिमा है और ठीक सामने ही है यह अधिनाजी की पृतिमा यह दर्शन कर रहे हैं, यहाँ पर देख सकते हैं चरण चिन जो औगे वहां पर है आधिनाजी की पृतिमाृम् 는 कि प्रतिमा में वहां इस्थापिवे हैं और यहां पर है एक नंदीश्वर दीप, यह देख सकते हैं आप, इस साइड में आप देखेंगे तो आपको दिहाई देगा जम्बू दीप, यह है जम्बू दीप, जो चौथी प्रतिमा है वो वहाँ विराजमान है, यहां पर रतना शाह वाली प्रतिमा है वो है जो आपने प्रतिमा थी उसके पीछे वाली दिवार का हिस्सा है जो खंडित हो गया था तो इसे यहाँ पर इस्थापित कर दिया गया है और नया भाग जो है वो लगा दिया गया है क्योंकि जो खंडित प्रतिमा होती है उसकी पूजा नहीं होती है और यह जो है आदिनाज जी के प्रत तो अब मैं आपको दिखाता हूं वो दो घंटे जिनके बारे में लक्ष ने हमें बताया है नर और नारी जी ने कहा जाता है यहाँ पर है वो दो घंटे लगे हूए नर और नारी और वहाँ शूट करना अलाओड नहीं इसलिए हम दूर से ही दर्शन कर सकते हैं सामने आपको चांदी का बरक दिख रहोगा ना वो अपने बहरव अधिश्वेक बहरवना मंदिर के रक्षक है पूरे आप राजिस्तान में जाओगे इधर ही आपको जोड़े के साथ मिलेगे इधर भी नहीं है और आप नाकोड़ा गयोगे उदर आदे इधर पूरे सरीव के साथ है वहाँ आप देख सकते हैं सामने भहरव जी की प्रतिमा पूर्ण प्रतिमा जो बताई थी यहाँ पर अभी लक्षने हमें और खास बात यह है कि यह जो प्रतिमा है यह अपनी जो अरधांगीनी है उनके साथ जोड़े के साथ यहाँ विराजमान है सामने जलता हुआ दीप है मोतियों के कारण वो यहाँ दूर से हमें दिखाई दे रही है यह देखिए सब दर्शन कर रहे हैं यहाँ पैठे हुए मुख्य प्रतिमा के सामने का जो मंडप है वो आप देख रहे हैं और इस मंदिर के अंदर ऐसे चार बड़े मंडप हैं और 20 चोटे-चोटे मंडप हैं बड़े वाले जो मंडप है यह कहलाते हैं मेग मंडप और यह जो है चोटे मंडप यह कहलाते हैं रंग मंडप इस तरीके से 20 चोटे मंडप हैं चार बड़े मंडप है यानि कि कुल संख्या हो गई 24 और जैन धर्म के जो तीर्थंकर हैं उनकी संख्या भी है 24 तो 24 तीर और यहां इस हिस्से में आप देख सकते हैं कालिया नाग का दमन किया था उसका यहां पे चित्रन किया गया है मद्य के अंदर है भगवान कृष्ण और कालिया नाग की पतनिया अनुनाय विनाय करती हुई और आप देख सकते हैं कि जो यह एकदम जाल जैसी रचना है हम रसी से भी इस तरीके से गाठें दें अगर तो इतनी बढ़िया नहीं बना सकते हैं कोई रचना और यह है पत्थर के ऊपर उकेर कर ऐसे बनाई गई है तो अद्बुत है यह यह जो रणकपुर मंदिर है इसे पहले कहा जाता था रणकुर और यह है नाम क्यों पढ़ा था यह भी बता देता हूं कि जैसा कि इसका निर्मान करवाया था महराना कुम्भा ने तो रणा से बना रण और जो हमारे धरना सेट जी थे वो थे पोरवाल तो पोरवार का आगया पुर इस तरीके से यह पहले क प्रजेक्ट क्या है एंग्लेश लेकिन नौलेश तो तुम्हें हिस्ट्री की है तो हिस्ट्री में भी मज़ा आता है है इतिहास अच्छा लगता है ओके बैरी गूर लक्षे को बहुत बहुत धन्यवाद इसने बहुत अच्छा साथ दिया मेरा यह यह जो आप देख रहे ह इसे हमें यहां से जल्दी निकलना होगा क्योंकि रास्ता जो है वो पहाड़ों वाला है और सिंगल रोड मिलेगी कापी हद तक हमें 47 किलो मिटर तक का जो रस्ता है वो सिंगल रोड वाला है उसके बाद में हम हाईवे पर पहुंचेंगे लेकिन अंधेरा हो जाएगा इस अधर की वेश्टा इतना इस पेस है कि क्या चार्जस है यहां पर शाम का 60 रुपीज है और मौनिंग में क्या रहता है नाच्टा नाच्टा जैसा कि भाई साब ने बताए कि जो शाम का भोजन होता है क्योंकि जैन दर्वीया संधियाकाल से पहले ही भूजन कर लिया जाता भी मिलेगा तो वहां उस प्रवेश द्वार से हम बाहर आए हैं और इस तरफ जैसे हम आगे बढ़ते हैं तो आगे जाके है सूरे नाराण जी का मंदिर जो इस मंदिर परिश्चर के बिल्कुल पास में ही है और यहां आप देख सकते हैं बरसाती पानी की बहतीवी धारा कैस से प्रबल वेक के साथ बह रही है कि देखिए दिवार भी जो है वो भी हरी हो गई है काई जम चुकी है और फोटोग्राफी के लिए ऐसी दिवार बहुत ही प्यारी होती है सूर्य नारायन जी के मंदिर तक जाते जाते आपको मैं ये भी बता देता हूँ कि आप रनकपूर कैसे आ सकते हैं देखिए वैसे तो जिस शहर से आप तीनों मार्गों द्वारा असानी से यहां पहुंच सकते हैं वो है उदैपूर सडक मार्ग हो वायू मार्ग हो या फिर हो रेल मार्ग तीनों से ही जुड़ा हुआ है उदैपूर अगर आपके शहर से आपके गाउं से आपके इस्थान से डायरेक्ट ट्रेन नहीं है या बस नहीं है तो आप देख सकते हैं डिली तक की connectivity और वहां से इजिली आप आ सकते हैं उदैपूर 96 km का आपका विज़र रास्ता है ये आपको तैय करना होगा आधे रस्ते आपको मिलेगा ये जो आबू रोड वाला हाइवे है ये और उसके बाद में फिर बाकी के 47 km आपको आना होगा ये जो single lane type की जो सड़क होती है इससे उसका भी जो आधा रास्ता है वो गाउं से होकर गुजरता है और बाकी का जो आधा रास्ता है लग बग लास्ट वाली जो 20 किलोमीटर है यह है पहाड़ी शेत्र जो है उससे होकर गुजरता है और इतना बढ़िया दर्श्य आपको दिखाई देगा वैसे तो मैंने व्लॉग की शुरुआत में आपको दिखाया था रास्ते देख लीजेगा वैसे जो रनकपूर है यह है पाली जिले के अंदर इस्थित है और सादडी जो गाउं है इसके बिल्कुल पास में है 19 किलोमीटर की दूरी है वहां से चलते चलते हम आप पहुंचे हैं यहां सूरे नाराण की मंदिर तक तो यह देखिए यह है सूरे नार अश्री के साथ में और यह देखिए यह रहा सूरे नाराण जी का मंदिर जो रनकपूर का जैन मंदिर है उससे भी यहां पर आने का एक आंतरिक रास्ता है लेकिन हम लोग जो है बाहर चलते हुए है क्योंकि हमें यह जो बढ़साती नदी का पानी बहर रहा था इसे देख लिए दर्शन करते हैं सूरे नाराण जी के अंदर विराजित है भवान सूरे नाराण जी सामने गर्भ गरे के अंदर विराजित हैं सूरे नाराण जी की भव्य प्रतिमा देख सकते हैं अंदर जाकर शूट करना अलाउड नहीं इसलिए मैं बाहर से शूट कर रहा हूँ आ चुके हैं बाहर और अब की जाए परिक्रमा ये देखिए इस तरीके से है एक ये गुंबद हो गया एक ये हो गया मंडप वाला हिस्सा और ये जो है गर्व ग्रह का उपर का शिखर सूर्यदेव जो है वो सामान्य तोर पर होते हैं साथ अश्वों के रत पर सवार उस पर आरुड़ होकर वो करते हैं विचरन इस ब्रह्मान्द के अंदर लेकिन खास बात है इस मंदिर की यहां पर जो सूर्यदेव हैं उनका ये जो रत है यह खींच रहे हैं एक जार आठ अश्व जी हां मंदिर रूपी ये जो रत है सूर्यदेव का जिसमें विराजित हैं वो इसे कीच रहे हैं एक हजार आठ अश्व आपको दिखाता हूं ये देखें आप यहां पर है यह हश्व बने हूए और इनकी संख्या जू है एक हजार आठ है देख सकते हैं आप चारो तरफ ये नीचे वाली जो पंक्ती है ये अशुओं की है ये वाली और उपर जो है देवी देवताओं की प्रतिमाएं हैं ये देखिए आप इस तरीके से ये बनवाया गया था प्राचीन सूर्य नाराणजी का मंदिर यहाँ पिछले हिस्ते से ये बरसाती नदी को आप बैते वे देख सकते हैं और ये आगया मंदिर का पिछला भाग ये देखिया और इस तरफ भी आप देख सकते हैं ये अशुओं की पंक्तिया ली ये करते हैं परिक्रमा को पूर्ण ये देखिये इसी के साथ हुई परिक्रमा पूर्ण इसी के साथ में रनकपूर का ये व्लॉग होता है यहीं पर समाप्त जो कुछ मैं आपको दिखा पाया हूँ आशा करता हूँ आप उससे खुश होंगे जो कमी रह गई उसे माइड मत कीजिएगा दुबारा मेरा जब भी अगर यहां पर आना हुआ तो आपको जो बाकी बचा हुआ है वह स्थान भी दिखाऊंगा अगर आपको इसे लाइक करना है शेर करना अपने नियर एंड डियर वन्स के साथ में साथ ही कॉमेंट करके पहुंचाने हैं आपके विचार मु मेरे साथ कनेक्ट होना चाहते हैं इंस्टाग्राम पर तो यह जो आईडी डिस्प्ले हो रही है इसे सर्च कीजिए और कनेक्ट हो जाएए मेरे साथ इंस्टाग्राम पर जाते जाते आपसे इतना ही है कहना कि यत्र तत्र सर्वत्र घूनते रहिए घुमाते रहिए शाम मुस्कुराते रहिए